ये पापा जैसे अपने बिटिया को गोद में लेते हैं, वैसे ही पता चलता है कि बच्ची की मा चल बसी, जो सुन पापा के आँख से आशू की बारी सोने लगती है, जिसके बादे पापा अपनी बच्ची को ममी और पापा दोनों का प्यार देने लगते हैं, फिर एक दिने पापा अपनी बिटिया के लिए पायल लाते हैं लेकिन नर्खी पायल पहने से इंकार कर दोर तो ये अपनी मा के फोटो के पास आ जाती है जिसके एगले दिने पापा अपने बिटिया को अपने कंदे पे बिठा कर मंदिर में लाते हैं जहां इन्हें अपना कला दिखाना थ और ये तयार हो ही रहे थे तभी इनकी बिटिया अपने हाथ में कपाल उठा कर मुश्खाने लगती है जो देखिने अपने पत्नी का यादाने लगता है और इने पहली मुलकात से लेकर सादी करने तक और मा बनने की पहली खबर सुनने से लेकर जब इनकी बिटिया की जन्म होने वाली थी उस समय, ये इसी मंदिर में अपना कला दिखा रहे थी, जो सब याद कर ये पापा, अपने आख से आशू बहाते हुए, घंटों तक मंदिर में अपना कला दिखाते हैं, जिसके एगले दिने पापा जब पूजा कर रहे थी, उसी पापा इसकी मा की पाइल इसके पैर में पाहना देते हैं, जो पहन कलर की काफी खुशो कर, दोर तो ये अपनी मा की फोटो के पास आ जाती है, दोस्तों इस प्यारी से गुरियर आने के लिएक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है